आप सभी का सागत है एक पर फिर से बैक टू बैक विनिंग मैश प्रेडिक्सन के साथ हेलो दोस्तों आप देखना सुरू कर चुके हैं ग्यान कोस और आज हम बात करने वाले हैं बिग बैस लीक के 20 में मुकाबले की जो खेला जाएगा ब्रिस्बैन हीट और हॉबर्ट हरिकंस के वीज में वीडियो सुरू करने से पहले हम आपको बता दे कि हमारे चैनल पर एक क्विज चल लई है जी के क्विज जिसमें जर्नल लालिस के 5 क्विज पूछे जाएंगे और उनका आंसर जो भी देगा उसे मौका मिलेगा भारी कैस जीतने का अगर आपको इस क्विज की पूरी जानकारी चाहिए तो उपर आई वेटन पर एक लिंक मिल जाएगा जिस वीडियो में इस क्विज की पूरी जानकारी दी गई है अभी तक स्कूइच के दो कोश्चन पूछे जा चुके हैं और टीम कोश्चन बाकी हैं आपको पांचो कोश्चन के आंसर देने एक अच्छे से कमेंट के साथ अब बात करें अगर इस मैच की तो हावबर्ट हैरिकंस और ब्रिस्बैन हीट के बीज कोll 17 मकाबले खेले गए हैं जिसमें से 10 मकाबलों में हावबर्ट हैरिकंस ने जीत हैसल किए वही साथ मकाबलों में ब्रिस्बैन हीट ने जीत हैसल किए अब को स्क्रीन पर एक वाटसब नबर दिख रहा उगा प्रिंस भाई का मैं इनका काम काफी दिनों से देख रहा हूँ, ये बैक टू बैक विनिंग मैश दे रहे हैं, मैश तो पास करा ही रहे हैं, साथ में टास और सेशन में भी फुल प्राफिट करा रहे हैं, इसलिए मैं आपको सजेक्ट करता हूँ कि एक बार इनके वाटसब नमबर पर मैसे जर इनकी तो हमें ब्रिस्पेन हीट की तरफ से ओपनिंग करते हूँ नजर आएंगे, सैम हेजलेट और मैक्स ब्रियांट, नमबर तीन पर क्रिसलीन की जिगे, साइमन मिलन को खेलते हूँ दिखेंगे, बात करें मेडल अडला जाउंडर की तो हमें देखने को मिलेंगे, डेन इससे पहले जानेंगे हम क्या रहेगी, हाबर्ट हरिकन्स की प्लेइंग 11, उपनिंग करते हूँ नजर आएंगे, डियर सी साट और बैन मैक्डर मोट, नमबर तीन पर खेलते हूँ दिखेंगे, कप्तान पीटर हैंड्सकॉम, बात करें मेडल अडला लाउंडर की तो हमें मुकाबला, दागवा श्रेडियम ब्रिस्बैन में खेला जाएगा, जहां कि पिच बैटिंग फ्रेंडली रहती है, यहां पर स्पिन वालिंग को मदद देखने को मिलती है, बैट और बाल का संपर्क अच्छा रहता है, हमने बात की दोनों टीमों की प्लेइंग 11 की और ग् इंकारी चाहिए तो हमें फालो कर सकते हैं टेली ग्राम पर जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बाक्स में दिया गया है, वीडियो पसंद आईए तो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल ग्यान को और पास में बने बेल आइकन को दबाना बिलकुल भी मत भूलिए, जिससे कि आप एक भी अपडेट मिस ना कर पाएं